नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Raj Ayurved health यूपी चैनल पर। दोस्तों, आज के इस वीडियो में एक ऐसे विलुप्तप्राय औषधि के बारे में संपूर्ण जानकारी शेयर करने वाले हैं, जिसका नाम है दीपमाला। दीपमाला, जिसे ग्रंथि पर्णी, कंटक गृह, हजूर चई, बड़ा गूमा, महा द्रोणपुष्पी, लाल गूमा, माटीसूल, रणभेरी आदि प्रमुख नामों से जाना जाता है। दीपमाला अधिकतर सभी प्रदेशों में बारिश के मौसमों में खाली एवं बाग बगीचों, सड़कों के किनारे आदि पर कहीं-कहीं स्वतंत्र रूप से पाया जाता है। यह वर्षजीवी पौधा होता है जिसकी ऊंचाई पाँच से छः फीट और तना चौकोर धारीदार, पत्ते आमने सामने और प्रत्येक गांठ पर फूलों का गुच्छा होता है। पुष्प प्रायः नारंगी या हल्का गुलाबी और मटमैले रंग का लंबा नोकदार बीज होता है। दीपमाला का वैज्ञानिक नाम Leonotis nepetaefolia है और कुल नाम या फैमिली नेम Lamiaceae है। अब जानते हैं दीपमाला के रासायनिक गुणों के बारे में। दीपमाला में वसा, तेल, alkaloid, resin, leonurine, quercetin, apigenin, flavonoid, polyphenols और ग्लाइकोसाइड आदि प्रमुख तत्व पाए जाते हैं। जानते हैं दीपमाला के औषधीय गुणधर्म और प्रयोगों के बारे में। बड़ी द्रोणपुष्पी उष्णवीर्य और रस में कटु होती है और यह गुरु, रूक्ष्ण, तीक्ष्ण गुणों वाली होती है। यह ज्वर, सर्दी, बुखार, कमजोरी, पेशाब में जलन, हाई ब्लड प्रेशर, अस्थमा, बर्न, खुजली, सूजन, जोड़ों का दर्द, आमवात, मासिक धर्म की समस्या आदि रोगों में बहुत ही लाभदायक होता है। अब जानते हैं महा द्रोणपुष्पी के कुछ विशिष्ट प्रयोगों के बारे में। नंबर एक, शीत ज्वर या मलेरिया बुखार। बड़ा गूमा के पत्तियों के काढ़े में काली मिर्च का चूर्ण और गुड़ मिलाकर सेवन करने से बार-बार आने वाला बुखार ठीक हो जाता है। नंबर दो, सर्दी जुखाम खांसी। दीपमाला के पत्तियों या पंचांग का काढ़ा बनाकर पीने से सर्दी जुकाम ठीक हो जाता है। नंबर तीन, मासिक धर्म की समस्या।
जिन माताओं और बहनों को मासिक धर्म की समस्या है, वे लोग दीपमाला के फूलों के गुच्छे का काढ़ा बनाकर सेवन करने से लाभ होता है। नंबर चार, श्वास रोग। श्वास रोग में दीपमाला के पंचांग का काढ़ा बनाकर सुबह शाम सेवन करने से लाभ होता है। नंबर पाँच, कमजोरी। दीपमाला के पत्तियों के काढ़े में मिश्री मिलाकर सुबह शाम 10-10 एम एल सेवन करने से ज्वर के कारण आई कमजोरी दूर हो जाती है। आई होप कि यह वीडियो पसंद आई होगी, तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में नए औषधीय पौधे के बारे में जानकारी लेकर। तब तक के लिए धन्यवाद।